तो जैसे कि मैंने परोटा के रेसिपी आपको बताई थी कैसे इसको सेखना है रेडिमेट पाकेट को ठीक उसी तरह ये चपाती की जो रेडिमेट पाकेट है मैं इसको सेख कर बताऊंगी कैसे सेखना है और बन कर कैसे तयार होगी ये भी मास कंपनी की है और ये देखे इस त इसको उपन करते हैं यह निकालने के बाद कुछ इस तरह से दिखेगा मैं अभी एक चपाथी आपको निकाल कर बताती हूं यह देखे इसके ठीकनेश इस तरह से रहेगी तो अभी आउन कर लेंगे और इसको इस तरह से अच्छा पैन हीट होने के बाद इसको आप रख फ्लेम को करिए हाई और वेट किजिए यह देखिए छोटे चोटे बुबल साना स्टार्ट हो गया है अब भी टाइम हो गया है इसको टर्न करने का यह देखिए बिसमिल्ला माशाला बहुत ही फ्लफी और अच्छे से फुल रहे हैं इस टाइम पर अगर आप चाहें तो आप को आड कर सकते हैं अगर नहीं चाहिए आपको फुल का टाइप खाना है तो आप ऐसे ही खा सकते हैं माशाला माशाला यह देखिए वांडरफल सुपर्ब मैं यहां पर लगा रही हूं ओए आप पी चाहे तो लगा सकते हैं सुपर्ब मस्त होई है अभी इसे तोड़ कर भी आपको थोड़ा से थंड़ा होने दीजिए तब तक हम दूसर सेख लेते हैं बिसम अलाह अच्छा नहीं है माशाला खाने का बहुत दिल कर रहा है अभी इसको आपको बताती हूं नहीं है थोड़ा सा गूल हो गई है माशाला बहुत ही बहुत भाइतरीन बनी है चलिए तो बहुत ही इसली तूड़ गई है रोटी माशाला यह देखे बहुत ही एक्सलेंट है यह देखिए वाँ तो यह रहा रेडिमेट पैकेट आपको आएंगे इसमें 10 पीसे यम्मर पी रहेगा 85 रुपीज और फुल आजी का स्टाक आपको मिलेगा और यह भी सेम आज इस आप बाहर रखेंगे 4 देख, फ्रीजर में रखेंगे 7 देख और आप पूरा डीफ्रीज में रखेंगे तो 30 डेज आप स्टोर करके रख सकते हैं इसको चपाती या फो फिर घी या फिर ओईल के सांत आप सेककर खा सकते हैं इसका प्राइज आपको रहेगा 85 रुपीज आपको तो मिल जाएंगे है ना बहतरीन खबर तो देर किस बाद की जल्दी से जाएए सिपने इंटर्प्रेजिस में और ले लीजिए हमारा कंटक नमबर है 8978695738 तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए अलाहफेश